दोस्तों मेरा नाम है मंसूर अली शाह और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Obs studio में लाइव स्ट्रीमिंग होते वक्त आप किस तरीके से स्क्रॉलिंग टेक्स्ट लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं। अगर कोई सवाल या सुझाव आपके मन में है OBS के रिलेटेड तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप, आपके लिए उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं। स्क्रीन बना लिया है एक नया स्क्रीन और इस पर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप पहली बार अगर आप ये काम कर रहे हैं तो किस तरीके से आपको सेटिंग करना है और कैसे लगाना है। जैसे कि मैंने पहले भी बना चुका हूं, तो आप देखेंगे यहाँ पर स्क्रॉल हो रहा है ये चीज़, तो उसी तरीके से मैं आपको स्टार्ट में बताने वाला हूं। तो जैसे कि मैं आपको पहले यहाँ पर एक विंडो कैप्चर करके दिखाता हूँ। पहले मैं विंडो कैप्चर कर देता हूँ। तो यहाँ मैं अपने ब्राउज़र का ही विंडो कैप्चर कर देता हूँ और इसको मैं स्क्रॉल करके बड़ा कर देता हूँ। और नीचे की ये जो जगह खाली है यहाँ पर मैं स्क्रॉलिंग टेक्स्ट लगाने वाला हूँ। अगर आपको ऊपर लगाना है तो ऊपर भी लगा सकते हैं, नीचे लगाना नीचे भी लगा सकते हैं। तो यहाँ प्लस के बटन पे क्लिक करना और यहाँ टेक्स्ट वाले बटन पे आ जाना और यहाँ आपको उस टेक्स्ट का नाम देना है। तो मैं यहाँ पर स्क्रॉलिंग टेक्स्ट का नाम देता हूँ, आप कुछ भी दे सकते हैं। और यहाँ पर आपको अपने टेक्स्ट का नाम लिखना है। तो मैं यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बस बता रहा हूँ। तो मैंने यहाँ लिख दिया subscribe my YouTube channel and press the bell icon. यहाँ पर मैंने इतना लिख दिया। अभी यहाँ से आप फॉन्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये वाला सिलेक्ट फॉन्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप फॉन्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा मिल जाएगा, ब्लॉड, ब्लॉड, इटैलिक, इटैलिक, ब्लॉक। तो यहाँ पर आप जो भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से अपना फॉन्ट सेलेक्ट कर लेना। मैं ये यहाँ पर ये वाला सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद मैं थोड़ा नीचे करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर वर्चुअल लिखा हुआ है। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये सीधा सीधा हो जाएगा। तो आपको सीधा अगर करना है तो सीधा भी कर सकते हैं, बट यहाँ हम आपको स्क्रॉलिंग टेक्स्ट बताने वाले हैं नीचे की तरफ से। तो यहाँ से पहले आप इसका सिलेक्ट कलर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर येलो रख देता हूँ और उसके बाद नीचे की तरफ आपको देखेंगे यहाँ पर उसके बाद बैकग्राउंड कलर, कलर दिख रहा है आपको। यहाँ पर इस बैकग्राउंड कलर मतलब आपके नीचे ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ इसके नीचे भी कलर एक रहेगा। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये जैसे भी आप इसको स्क्रॉल करके करते जाएंगे तो नीचे की तरफ ये स्क्रॉलिंग होता जाए। अब इसको कलर अगर सिलेक्ट करना है तो मैं आप कौन सा भी कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए वाइट हो गया। और अगर आप पहले इसको ब्लैक करना चाहते हो तो इसको ब्लैक भी कर सकते हैं। अब देखिए ये थोड़ा अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। और उसके बाद आप सिंपली आप इसको क्लिक कर लें और इसके बाद जो प्रोसेस है आपको यहाँ पर इस चीज़ को क्रॉप करना होगा।
क्रॉप करके एकदम छोटा करना होगा, मतलब जहाँ भी आप लगाना चाहते हैं, जितना बड़ा लगाना चाहते हैं उतना बड़ा आपको पहले इसको करना होगा। तो मैं सिंपली आपको इसको छोटा करके दिखा देता हूँ। आप इसको इस तरीके से छोटा कर लें, जितना छोटा कर लेंगे आप देखेंगे यहाँ पर अगर फिट होता है तो ठीक है, नहीं तो आप इसको और भी छोटा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से इसको और भी छोटा कर दिया है। देखिए ये इसमें फिट बैठ गया। अभी सिंपली इसको, इसको यहाँ पर स्क्रॉल कर देना है। और अगर आप इसमें और भी कुछ ऐड करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ का देखेंगे आपको यहाँ आपका टैग से लिखा हुआ है, यहाँ आप उसको ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा और कुछ ऐड कर सकता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको इसको कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली ये जो आपने टैक्स लिखा हुआ है इस पर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर फिल्टर में आ जाना है। फिल्टर में आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ एक नीचे की तरफ प्लस का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर स्क्रॉल वाले इफेक्ट में आपको आ जाना है। तो सिंपली आपको इसको नाम दे देना कोई भी एक। मैंने यहाँ पर नाम दे दिया और इसको मैं थोड़ा स्क्रॉल करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला हमारा जो है यहाँ पर टैक्स है और हमें अगर इसको लेफ़्ट साइड में चलाना तो सिंपली आप इसको प्रेस करके आगे की तरफ करेंगे तो वो लेफ़्ट की साइड में चलना शुरू हो जाएगा और इसको अगर पीछे की तरफ करेंगे तो ये उल्टा चलने लगेगा, मतलब राइट की साइड में। तो सिंपली आप इसको अपने हिसाब से मैनेज कर लें। और इसमें एक चीज़ और है, यहाँ पर जो आप देखेंगे यहाँ लूप, ये लूप के बटन पे टिक होना चाहिए। अगर टिक नहीं रहेगा तो ये एक बार चल के ख़त्म हो जाएगा, तो इसको आपको टिक ही रहना है। तो इतना सब कुछ करने के बाद आप सिंपली आप इसको, ये जो है ना, मतलब ये आपको स्पीड कम ज़्यादा करने का है, आप उससे स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इतना स्पीड कर दिया है। अभी देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ये चलना स्टार्ट हो गया है। तो इस तरीके से आप लगा करके आपको इतना पता होगा कि इस बीच में जो भी दिखता है वो लाइव के दौरान हमारे यूट्यूब चैनल पे दिखता है। तो आपको तो इतना समझ में आ गया है अच्छे से। तो आप इस तरीके से अपना स्क्रॉलिंग टेक्स्ट लगा सकते हैं। और कोई सवाल या सुझाव और अभी भी आपके मन में है तो आप पूछ सकते हैं। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आप इसमें यूट्यूब के ज़रिए स्ट्रीमिंग के की कैसे इसमें लगा सकते हैं, उसके बाद यूट्यूब पर लाइव कर सकते हैं। तो इतना करने के बाद आपका अगर कुछ और ऐड करना है तो आप सिंपली आप हमें कमेंट कर दें, हम आपको उसके ऊपर वीडियो बना देंगे।
I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप Obs studio में स्क्रॉलिंग टेक्स्ट लगा सकते हैं लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान। अगर इससे जुड़ी कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं अपनी अगली वीडियो में।